Hello guys, welcome to Bengali explain. So guys, आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छी मूवी की एक्सप्लेनेशन लेके हाजिर हुई हूँ। सो मूवी का नाम है Hemlock Society, जिसका आईएमडीबी रेटिंग है 7.6 आउट ऑफ 10 और इस मूवी को डायरेक्ट किया है, ScreenPlay किया है, डायलॉग्स दिया है Srijit Mukherji ने। बगैर चलिए शुरू करते हैं मूवी की एक्सप्लेनेशन। मूवी की शुरुआत में ही दिखाया जाता है डिस्को के पार्टी के सीन्स, जहाँ पे एक सिंगर अपने गाना को गा रहा था। फिर हमारी मेन कैरेक्टर से मुलाकात होती है जिसका नाम है Meghna, जो कि एक बैंक में जॉब करती है और तो और Meghna की इसी हफ्ते में शादी होने वाली है चौदह साल पुराना फ्रेंड्स बिकम बॉयफ्रेंड के साथ। बट सडनली डिस्को में Meghna देख पाती है कि उसके बॉयफ्रेंड को किसी और लड़की के साथ किस करते हुए। Meghna देख के वहाँ से चली जाती है। उसके बॉयफ्रेंड उसको कन्विंस करने की कोशिश करता है लेकिन वो नहीं मानती है। तब उसके बॉयफ्रेंड उसे कहती है कि सच सच बात तो ये है कि मैं तुमसे तंग आ चुका हूँ, इसलिए मैं शादी नहीं कर सकता हूँ। Meghna उसी बात को सुनकर बहुत ही बहुत ही हर्ट होते हैं और वहाँ से चले जाते हैं। नेक्स्ट स्क्रीन में Meghna अपने घर आ जाती है और बाथरूम में शावर ओपन करके रोने लग जाती है। हाँ हाँ, हम लोगों का तो यही एक असली जगह होती है रोने का। फिर उसके पापा के घर चले जाते हैं, जहाँ जहाँ जाते ही Meghna उसके पापा से बोलती है कि कल मेरा ऑफिस का इम्पोर्टेंट मीटिंग है और मुझे नींद नहीं आ रही है, इसलिए आप नींद की गोली लिख के दो। Meghna के पापा यहाँ पर एक डॉक्टर होते हैं और Meghna की माँ का डेथ हो चुका है, इसलिए Meghna अपने पापा के साथ नहीं रहता है क्योंकि उसके पापा ने दूसरी शादी भी कर ली थी। वाह वाह, नाइस। बस Meghna के पापा उसके प्रेस्क्रिप्शन दे देते हैं और Meghna वहाँ से निकल जाता है। फिर होता है हमारे हीरो की एंट्री, जो कि एक मेडिकल शॉप पे प्रोटेक्शन खरीदने गया था। कुछ देर बाद ही Meghna वहाँ पर आ जाती है, प्रिस्क्रिप्शन लेके, मेडिसिन लेके वहाँ से निकल जाती है और हमारे हीरो महाशय साहब उसका पीछा करते रहता है। Meghna अपने घर पर आके नींद की गोली खाने ही वाली होती है कि तभी उसके घर का टिंग टोंग बज जाता है। Meghna देखती है एक लड़का बाहर खड़ा है और हाथ में चाकू लेकर डोर ओपन करती है और पूछता है कि कौन हो तुम। और वहाँ हमारे हीरो महाशय साहब Meghna को छल कपट करते हैं यही बातों से, जैसे कि कि आपके बिल्डिंग के नीचे पहरेदार सो गया है और आपने जो अभी की गोली लाई है ना मैडम, विश्वास कीजिए अगर आप एक बॉटल भी वो नींद की गोली खा ली ना तो आप मरने वाले नहीं हैं। सुसाइड करना है तो प्लानिंग करके कीजिए, नहीं तो सुसाइड करते करते अगर बच गए तो देखिए पैनिक बहुत होगा, डॉक्टर की फ़ीस जाएंगी, पुलिस केस होगा, बहुत कुछ होगा, इनमें से आपका मूड उठ जाएगा सुसाइड करने से। इसलिए मैं कहता हूँ कि थोड़ी सी प्लानिंग करके सुसाइड करनी चाहिए। ऐसे कहते कहते Meghna के बेडरूम में हीरो आ जाता है और नींद की गोली को बाथरूम में जाके फेंक देता है। Meghna बहुत कोशिश करती है उसे रोकने की, लेकिन हीरो तो वहाँ से अब नहीं रोकने वाली है अभी। बाथरूम गोली फेंकते ही ही हमारे हीरो उसके बारे में Meghna दीदी को बताने लगता है। जी मेरा नाम आनंद कर है और मैं एक प्रतिष्ठान चलाती हूँ जहाँ पर सुसाइड कैसे करना होता है उसकी ट्रेनिंग दी जाती है। और आप तो सुसाइड ही करने वाली थी ना, तो आप चलिए हमारे कीजिए। और दो दिन का कोर्स है, आपको किस तरह से सुसाइड करने में मज़ा आएगा ये प्रतिष्ठान ठीक कर देगा। Meghna गुस्सा होकर बोलते अब यहाँ से आप तुम चले जाओ, प्लीज़ यहाँ पर मत रहो। तो हमारे हीरो महाशय साहब Meghna को एक आइडेंटिटी कार्ड Meghna को एक आइडेंटिटी कार्ड थमा कर चले जाते हैं। सुबह होते ही Meghna के फ़ोन पे एक कॉल आता है उसके ऑफिस के फ्रेंड के। वो कहती है कि तुम कहाँ हो Meghna, आज ऑफिस नहीं आई और तुम तो जानती हो ना ऑफिस की पॉलिटिक्स के बारे में, मुझे लगता है तुम्हें ऑफिस से निकाल दिया जाएगा your rude behaviour की वजह से। तब Meghna बोलती है मेरे बिहेवियर की वजह से नहीं, मैं डैमेज जीन्स पहन के जाती हूँ और मोटा करके काजल पहनने से। ठीक है मैं देखती हूँ मेरे साथ क्या होता है आज। फिर Meghna निराश होकर बैठ जाती है और तभी Meghna के घर टिंग टोंग होने लगता है। Meghna डोर ओपन करती है और देखती है कि हीरो महासाहब आया हुआ है। Meghna को आनंद बोलने लगता है कि आपने सुसाइड की सोच को बदल लिया का, रात में तो आप सुसाइड करने जा रहे थे वो भी गलत तरीके से, इसलिए मैं सुबह आ गई हूँ, आप क्या हमारे प्रतिष्ठान में ज्वाइन करना चाहती है? ऐसी बातों में Meghna को मैनिपुलेट करते रहता है। Meghna फिर से आनंद के बात में आ जाते हैं और आनंद के साथ Hemlock Society चले जाते हैं प्रॉपर सुसाइड कैसे करते हैं इसी कोर्स को सीखने के लिए। गाड़ी में जाते जाते ही आनंद Meghna को कुछ अपने बारे में इंफॉर्मेशन देने लगता है कि वो एक अमीर लोग का बेटा है, पैसा उसके पास बहुत है, अरे भाई कुछ उधार दे दे, पैसे तेरे पास है तो था, लेकिन उसको एक्टिंग में चांस नहीं मिला। फिर एक रामोजी फिल्म इंडस्ट्री के तरह छोटा छोटा फिल्म इंडस्ट्री खोल लिया। अब वो Hemlock Society के मेंबर है। नेक्स्ट स्किन में ही Meghna और आनंद वहाँ पर पहुँच जाती है। Meghna देखती है कि वो अकेली नहीं होती है उस सुसाइड कोर्स को करने के लिए, बहुत सारे लोग भी वहाँ पर आया होता है। फिर मोहब्बत सीन की तरह हमारे हीरो स्पीच देने लगता है Hemlock Society के बारे में, सुसाइड कोर्स के बारे में। यहाँ पर सुसाइड कोर्स सिखाया जाता है, दो दिन का कोर्स होता है और तो और वहाँ टीचर से भी सभी को मुलाकात कर देता है। जैसे कि नस काट के सुसाइड करने वाला टीचर है, फांसी कैसे अच्छी तरह से किया जाता है उसका टीचर है, बुलेट ट्रेनिंग, बिल्डिंग से कूदने की, सुसाइड कैसे करते हैं, ये सब ये सब सीखेंगे। स्पीच ख़त्म होने के बाद आनंद Meghna के पास आके पूछता है कि आपने डिसाइड किया है आप किस क्लास पे फर्स्ट ज्वाइन करने वाली है? तो Meghna बोलती है मुझे पता नहीं, मुझे समझ नहीं आ रहा है क्या करूँ। आनंद बोलता है काम कीजिए, आप नसें काटने वाली ट्रेनिंग से शुरू कीजिए।
Meghna एज यूजुअल क्लास में चले जाते हैं और जिस क्लास में जाती है वो देखते हैं कटा हुआ हाथ बेंच पे और उसी क्लास के टीचर बोलने लगता है कि नसें तो हम सब लोग ही काटते हैं, लेकिन कौन सी नस काटने से हमारी मौत हो सकती है ये हम ये हमें नहीं पता। किस एंगल से कटने से हमारी मौत हो सकती है, 45 डिग्री एंगल से 90 डिग्री एंगल से कटने से हमारी मौत हो सकती है, ऐसे ही बोलने लगता है। और ऐसे ही बोलते बोलते टेबल में जो हाथ होता है वो काटने लगता है और वही सब देख के डर के मारे बाहर निकल जाता है और कुछ कुछ लोग तो बेहोश भी हो जाता है। फिर और एक क्लास में जाती है जहाँ पर सिर्फ एक लड़की बैठी हुई थी। Meghna उस लड़की से पूछता है क्या तुम क्यों सुसाइड करना चाहती हो? हाँ, तब वो लड़की बोलती है मेरी आंखों की रोशनी चली गई है, मैं बचपन से ही सक, दिख सकता था, माँ बाबा नहीं है, अंकल के पास मैं बड़ी हुई थी, लेकिन अंकल ने मुझे कोलकाता में बेच दिया और वहाँ पर सब लोगों ने मुझको बहुत टॉर्चर किया। एक लोगों ने टॉर्चर नहीं किया था, तीन चार लोगों मिल के फिज़िकली टॉर्चर किया था, मुझे बहुत दर्द होता था। यही सब बात Meghna को वो लड़की रो रो के कहने लगी थी। अच्छा, आप क्यों सुसाइड करना चाहती हैं? क्या आपके हाल मेरे हाल से भी बहुत ख़राब है? Meghna उस लड़की की इस बात को सुन के रो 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 लेती है और वहाँ से चला जाता है। दूसरे नेक्स्ट में दिखाए जाते हैं Meghna के फादर को, जहाँ पर Meghna के फादर Meghna के ऑफिस के फ्रेंड्स के साथ पुलिस स्टेशन में जाता है Meghna के बारे में मिसिंग फाइल कराने के लिए, लेकिन वो निराश होते हैं Meghna को ना पाने की वजह से। सीन कट होते ही Meghna के पास आता है, जहाँ पर वो बुलेट्स बुलेट से कैसे सुसाइड करनी होती है उस क्लास को टीच कर रहा था। Meghna फिर से वहाँ से डर जाती है और क्लास से बाहर निकल जाते हैं। फिर Meghna फांसी कैसे करते, फांसी कैसे देते हैं उस क्लास में जाते हैं, एक बार बिल्डिंग से कैसे कूद के जान दे सकती है उस क्लास में जाती है। ऐसे ही सारे क्लास अटेंड करते करते बाद में उसी रूम में आ जाती है जहाँ पे वहाँ पर वो कल एक लड़की के साथ मिली, बट आ रूम में ही एक पुलिस ऑफिसर को देखता है। बत, पुलिस ऑफिसर उसके बारे में बताने लगते हैं कि क्यों तुम सुसाइड करना चाहती हो, तो वो तब वो कहता है मेरे बॉयफ्रेंड ने मुझे धोखा दिया इसलिए मैं सुसाइड करना चाहती हूँ। तब वो पुलिस ऑफिसर कहते हैं कभी आर्मी ऑफिसर को देखा है, वो बीवी बच्चों को घर पे छोड़ के अपने जीवन को दाव पे लगा देते हैं और तुम की नज़र सुसाइड करने, जिस बॉयफ्रेंड ने धोखा दिया है इसलिए आए हो सुसाइड करने। तब Meghna पूछती है तो आप क्यों सुसाइड करने आए हो यहाँ पर? वो कहते हैं मैं बूढ़ा हो गया हूँ और मेरे घर में दिखने वाला कोई नहीं है मुझे, इसीलिए।
और ये सीन यहीं पर ही ख़त्म होता है। फिर सुबह के सीन्स दिखाए जाते हैं जहाँ Meghna के फादर एक रेस्टोरेंट में बैठा था और अचानक से ही वहाँ पर Meghna के एक्स बॉयफ्रेंड को दिखता है एक लड़की के साथ। Meghna के फादर वहाँ जाते हैं, Meghna के बारे में उस लड़की को बोलने लगता है और वहाँ पर एक बहुत बड़े ड्रामा इशू कर दिया था। ड्रामा नहीं, ये सच्ची बात है, क्यों करेगा ऐसा। इस सीन में Meghna की सुसाइड कोर्स कंप्लीट हो जाती है और उसे छोड़ दिया जाएगा। और तभी वो उस गाने को सुना, मतलब फिल्म की शुरुआत में जो गाना सुना गाना सुनाई दिया था वही गाना वहाँ पर भी चल रहा था कि और Meghna दौड़ के ही ऊपर चले जाती है कि वो, वो गाना कौन गा रहा है। तो Meghna जाते ही देखते हैं कि वो गाना वो सिंगर गा रहा था जिस सिंगर को वो बचपन से ही सुनते आया है। Meghna, आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं? आपके पास तो नाम है, पैसे है, आपको लोग कितना पसंद करता है और आपके सारे म्यूज़िक एल्बम गोल्ड मेडलिस्ट है, आप क्यों सुसाइड करने चाहते? तब वो बोलते हैं कि आज मुझे लोग पसंद कर रहे, लेकिन कल अगर नहीं किया तो, कल अगर मेरी जगह कोई दूसरा नहीं लिया तो, इसलिए टाइम रहते रहते सुसाइड करना चाहती हूँ। Meghna फिर उस बात को सुन के वहाँ से चले जाते हैं। फिर Meghna Anand के पास आके बोलते हैं कि मैं सुसाइड नहीं करूँगी। Anand गुस्सा होके उसे बोलता है कि अब आप सुसाइड नहीं करेंगे? क्यों नहीं करेंगे? अब आपको अपनी माँ की याद आ रही है, अपने पापा की याद आ रही है, आपकी फैमिली की याद आ रही है, आपकी लवर की याद आ रही है, सब आ रही है ना। तब Meghna बोलती है कि नहीं, मुझे सबकी याद आ रही है, इसलिए मैं नहीं कर सकती हूँ सुसाइड और नहीं भी करूँगी। तब Meghna Anand को ये भी बोलते हैं एक और भी रीज़न है मेरे सुसाइड ना करने की। तब Anand बोलते हैं और भी रीज़न है, मैंने छोड़ दिया का कोई रीज़न? तब Meghna बोलती है कि मैं आपसे प्यार करती हूँ, यही है रीज़न। तब Anand बोलते हैं तीन दिन में कैसे प्यार हो गया मैडम आपको? Meghna बोलती है टाइम बड़ी बात नहीं है, अगर मेरे अगर टाइम ही सब कुछ होता तो चौदह साल साल पुराना बॉयफ्रेंड मुझे छोड़ के नहीं जाता। और गाइस, इस मूवी का यही पर्दाफाश होता है कि ये सब कुछ अभी तक नाटक चल रहा था। जो लोग सुसाइड करना चाहते हैं उन्हीं लोगों को ठीक करने के लिए Anand ये सब प्लान करता है। Anand खुद ही एक एक्टर है, छोटा मोटा थिएटर चलाते हैं और जो कैरेक्टर्स अभी भी इसकी इस मूवी में दिखाया गया है Hemlock Society के बारे में, सब कैरेक्टर एक और सभी लोग नाटक कर रहे थे। और बात रही वो सिंगर की, वो सिंगर Anand का भैया होता है। इस फिर यही बात सुन के Meghna Anand को हक कर लेती है और तभी Anand उसके कानों पर बोलती है कि उसका एक बीमारी है जो कि दो साल उसे बचने देगा।
इसलिए प्यार उससे नहीं होगा। तो तभी Meghna वहाँ पर आनंद के सामने रोने लगती है और वहाँ से चुपचाप करके निकल जाते हैं। कुछ दिन बाद की सीन्स दिखाया जाता है जहाँ Meghna अपने स्टेप मदर को आजमा भी लिया था और साथ में ड्रिंक कर रहा होता है। तभी Meghna के फ़ोन पे एक कॉल आता है, आनंद हॉस्पिटल में है। यही बात सुन के Meghna रोने लगती है और Meghna के फादर, उनकी स्टेप मदर्स एंड वो तीनों मिलकर हॉस्पिटल चले जाते हैं। हॉस्पिटल जाते ही Meghna देख पाती है कि नर्स के साथ फ्लर्ट कर रहा था आनंद। आनंद के पास जाते हैं और बोलता है ये सब क्या ज़रूरत थी करने के लिए, ऑल टाइम फ्लैटिंग अच्छा लगता है आपको फ्लैटिंग करना। तभी आनंद Meghna को पास बुलाती है, सुनिए ये जो आपके आँखों का काजल है ये मुझे बहुत अच्छा लगता है। फिर आते हैं इस बाबू मोशाई के पास, हाँ Meghna के एक्स बॉयफ्रेंड के पास, जो कि उसके जीएफ के साथ झगड़ा चल रहा था और उसके जीएफ ने उसे डम कर दिया, यानी छोड़ दिया। Meghna के एक्स बॉयफ्रेंड डिप्रेस्ड हो जाता है, रोने लगता है और गाड़ी लेकर हावड़ा ब्रिज के पास आ जाता है सुसाइड करने के लिए। और तभी वहाँ पर फॉर्चुनेटली आनंद आ जाता है और उसको मैनिपुलेट कर हुए है, नशे की हुई है और आप ब्रिज में कूद जाते हैं तो आप नहीं मरने वाली है क्योंकि पानी अब ठंडा है। अगर पानी पे आपकी बॉडी ठंडा पानी पे आते ही आपका नशा उठ जाएगा, इसीलिए ऐसे करके मरने से आप नहीं मर सकते हैं। और वो भी पहले से आप स्विमिंग जानते हैं तो नहीं होगा। ये करते आनंद Meghna के एक्स बॉयफ्रेंड को भी मैनिपुलेट करने लगता है और उसे Hemlock Society ले जाने के लिए प्रिपेयर भी कर लेता है, जैसे Meghna के साथ भी हुआ था। और मूवी यहीं पर ही ख़त्म हो। गाइस अगर आप पूरा वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ गाइस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, मेरे चैनल को आप लोग प्यार दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ख़त्म करती हूँ। Bye bye.